नमस्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवान श्रीराम के अश्रीरबाद शीर आप शबी बहुत यह अच्छे होंगे दोसुं आप शिपी को बिदा दें कि आज शाम के 6 बच कर 30 मिर्ट के बाशिए आप शिपी के राष्वी में मगवान श्रीराम का अश्री मशिरबाद पढ़ने वाला है जिन के कारण दोसुं आपको शार्थ बड़ी खुश्कबरी मिलने वाली है जी यह दोस्तों और यह बड़ी खुशकपरी आपको बिल्कुल ही चोंका कर रख देगी क्योंकि दोस्तों हम आप शिपी को बिता दें कि यह खुशकपरी आप शिपी की जुनकाल के लिए आपके आने वाली भुशके लिए बहुत ज़्यादा मैं अपुशकपरी आपके कर्मों का फल है और दोस्तों यह खुशकपरी आपको केशे मिलने वाली है इनके लिए आपको कौन सी विशेश बातों का ध्यान रखना है दोस्तों आज के इस विडियो में हम शंपुशन जानकारी पूरे हिविस्तार श्री बात करने वाले हैं इज़ने दोस्तों हमारा वशा आप शिपी चेह निवेदर रहेगा कि दोस्तों आज के इस विडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और इन्हें शुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यांशी देखिएगा जियां दोसों, दोसों हम आप शुबी को बता दें कि आपके जिवनकाल में बहुत शारेशी इस्तिती आई है बहुत शारेशा समय आया है जिन में दोसों, आपको बहुत ज़्यादा तकलिफ हुई है बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करना पड़ा है लेकिन दोसों, आप शुबी को बता दें कि कभी भी कोई इंशान जिन पर आपने भरुशा किया था दोस्तों वो इंशान आपको कभी भी शाथ नहीं दिये हैं जब आपको उनकी जरुती लेकिन दोस्तों हम आप शिभी को बता दें कि आप गलती यही करते ही कि जब भी उनकी बारी आती है तो वो आपको तो धोका देते ही है लेकिन दोस्टों जब आपकी बारी आती है तो दोस्टों आप उनके चिकनी चुपडी बातों में आकर दोस्टों अपने हातों ही अपने पैर में कुलाडी मार लेते ही जी हाँ दोस्टों दोस्तों कहने का ताग पर यह है कि अब आपका शमी आ चुका है आज शाम के छे बचकर तीश मिट के बाश यह आपके गणों की सुभितिती बनने वाली है जिनके कार दोस्तों आपको शात बड़े खुशकपरी मिलने वाली है और यह खुशकपरी आपके जियोनकाल को बदल अब कुछ गलतिया नहीं करनी है जहां दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं इन्हें आप भोल कर भी मिशना करें और दोस्तों सभी बातों को आप ध्याँ शुरिएगा ध्यान से एगर आप इन बातों को समझ लेंगे तो दोस्तों हमारा यह दाव सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं आज के बहुती महत्पुन ग्यांशे बहुती महत्पुन ग्यांशे जोग दोस्तों आप शिपी के जिवनकाल के लिए बहुती जदा महत्पुन शाविदोंगे दोस्तों ये आपकी जिवन से ही जुड़ी है बहुती प्यारा श्यग्यान है तो दोस्तों आप बिल्कुल इने ध्यांश चुने का दोस्तों एक बार राधारानी जी अपनी शक्यों के शाद मांखन लेकर मांशी गंगा के तड़ पर आई मांशी गंगा में बहुत पानी है सोचने लगी केशे पार करेंगे मांशी गंगा को तभी कृष्ण नाविक का भेश बदल करा गए और बोले नावशी पार करा देता हूँ गोपियों ने कहा बहुत भला नाविक है शबी शक्यों और राधारानी नाव पर बेट गए श्री किष्ण मन ही मन सोचने लगे आज अनन्द आएगा भगवान श्री किष्ण ने नाव चलाना आरम किया थोड़ी दिर बाद श्री किष्ण बोले मुझे भूग लग रही कुछ खिलाओ नहीं तो मैं नाव नहीं चला पाऊंगा शब डूब जाओगी शक्यों ने अपना शब माखन किष्ण को दे दिया किष्ण सब खा गए फिर नाव चलाना शुरू किया थोड़ी देर बाद बोले मैं ठक गया हूँ मेरे पैर दबाओ तभी मैं नाव चला पाऊंगा शक्यां पैर दबाना लगी बहुत शेवा की जब बोले मेरी नाव पुरानी है बजन जादा है डूब जाओगी अपनी मटकी मांशी गंगा में फैंक दो जल्दी जल्दी गोप्यों ने अपनी मटकिया मांशी गंगा में डाल दी श्री किष्ण फिर बोले अभी भी नाव हिल रही है डूब जाओगी अपने गहने भी फैंक दो नहीं तो डूब जाओगी शब ने अपने भवमुल गहने भी मांशी गंगा में फैंक दिये फिर ठाकुर्जी ने नाव चलाई ललिता जी को उनके वस्त्रों में मुरली दी गई ललिता जी बोली अच्छा शाम शुंदर है ये नाविक अभी बता बोला अपनी उत्राई तो लेते जाओ नाविक बहुत हमारे गहने मांखन मटकी मांशी गंगा में डलवा कर दो दोस्तों आज का यह वानी अगर आपको शचा लगा हो इन पर यकिन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूरी किजेगा और दोस्तों पाने के लिए आपको कौण से विश्यस बातों का ध्यान रखना होगा आपका लव लाइब श्वास्त करियर और धन के चती में कौन कोंशे बड़ी बड़ाव होने वाले हैं आपके घर के महल में पारी जोन में आपके परतेक जित्मी कौन कोंशे शुधार होने वाले हैं दोस्तों जानेंगे इन शबी के बारे में पूरे ही विस्तार्शी, तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और इने अंत तक ध्यांश देखिएगा, तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी. दोस्तों एश में आपके आत्मिश्वास की सक्षम आपके पर्तिद्यमंदी प्रास्त रहेंगे, बच्चों को पर्तियों के ता शमंदी कारे में भी आवश ही शफलता की ब्राप्ति होगी, दोस्तों किसी राय नित्ती गतिदी से जुड़े व्यक्ति की मदद आपके लिए फायदे मंद शावित होने वाले हैं, इसको प्राहन दोस्तों एश में अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें, तो दोस्तों आला शुआ फिर शूष्टी हावी होने के वज़शे कुछ महत्पून कारियों को नदर अंदाज ना करें, क्योंको दोस्तों इनके वजश् दोस्तों घर के बड़े बुज़गों के स्वास का भी अतिन ध्यान आपको रखना चाहिए, क्योंको दोस्तों उनकी शमस्या यश में बढ़ सकती है, इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके लिए सम्होंगे, आपको बता दे, कि दोस्तों आपके मूड में आ रहे हैं गलती की वजशे बढ़ेगी, किसी करीबी व्यक्ति के साथ गलत फेमी आपके वरताव की कारण हो शकती है, तो दोस्तों इस बात का भी यश में ध्यान रखें, इसको प्राहन दोस्तों आपके लिए समयोंगे, आपको बता दे, कि दोस्तों यश में ग्रह स्तिती कापी संत होते जाएंगी, इसको प्राहती दोस्तों, अगर किशी के साथ कोई वायदा किया है, तो दोस्तों इसमें अवश पूरा करें, नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड़ सकती है, कुछ लावदायक मोके भी यश में आपके हाँ से निकलने की आशंका लग रही है, दिखा हो सकता है, दोस्तों इसमें आपका शकारत्मक तरीके से आप जो भी वक्त बिताएंगे, भले ही यश में आप बड़ी प्रगती ना देख पाएं, फिर भी दोस्तों मन जो है आपका इसमें आनदित रहने वाला है, दोस्तों किसी व्यक्ति आप पिर मित्र की अचानक से मु करें, दोस्तों उनके अनुबहों को आत्म शाथ करना आपको जिवन के कुछ महत्मुन पहलों से अवगत भी करा सकते हैं, दोस्तों इसमें बच्चों की तरब से भी संतो जनक समचार मिल सकते हैं, जिन से आपका मन भी यश में प्रश्टन रहेगा, इसको प्राम दोस्तों परिवरिक व्यक्तियों का उचित सयोग भी यश में आपको चिंता मुख्त रखेगा, इसको प्राम दोस्तों इसमें आपके लिए शमे होगी, दोस्तों आपको बता दे कि खुद के दवरा लिये गए निरले को, दोसरों को बता पाना, या पिर दोसरों के दवरा हो रही, तकलीब के योगमार्गम से परकट करना आपके लिए थोड़ा सा मुस्किल हो सकता है। दोस्तों जिसके वज़े से मांस्री के तराव बना रहेगा, दोस्तों किस व्यक्ति पर आपको विश्वास रखना चाहिए, ये तई करना यश्मे आपके लिए थोड़ा सा मुस्किल हो सकता है। मिलने से घर का जो महल होगा, खुसी बरा महल रहने वाले हैं। द्यान रखे दोस्तों यश्मे किसी अन्यवक्ति की वज़े से आपके घर में शुक्षांती भी भंग हो शकती है। इसलिए दोस्तों घर के शदे से आपश मही मिल जुलकर घर की वैश्ता को उचित बना कर रखे। ये आपके लिए बैतर होगे। बिवा के बारे में जो भी लिए गए परहते हैं। आपको अचाना की याश्ति की प्राप्ति होगी। यदि आप जो है रिलेशंस्टीप में हैं। तो दोस्तों आपके रिलेशन्शिप परवार्दवार मंजूरी मिलने के वज़े आपको यह अनंत की प्राप्ति होगी इसको प्राहतों तो यह समय आपके रिश्व में होंगे आपके केर्यर के गर बात करें तो दोस्तों यह जो है महिलाओ की वस्तवों से सम्दित वह सभी और आपका बजट है तो इन पर भी आप ध्याने श्मीड सकते है इस के प्रान तो से इस में आपके वायुषाय के लिए चाहिए आपके के लिए आपको वदातें कि आपकी आर्थी इस्तिति जो है शमानी ही रहेंगी आचाने की कोई बड़ा खर्चा सामने आजाने से आ आपके लिए उचित रहेगा तो दोस्तों आपको जितना होश्च के उतना ही पेश्चे को उधार ले इसको ब्राइब दोस्तों में आपके लिए काम में रिक्ष ना ले यह आपके वायुशाय के लिए बैतर होने वाले इसको ब्राहा दोस्तों आपके वायुशाय के लिए समयोगे दोस्तों आपको बता दें कि किसी बड़ी कमपणी के शाथ वायुशाय की रूप से जुड़ने की जो नीति है जिए चयुश्च में कामयाब रहेंगी और शभलता भी यह आपको प्राप्त होँगी दोस्तों अगर आपकी लव लाइफ को लगर बात करें तो दोस्तों जीवन शाती का श्योग आपके भागे को और दोश्य में परन्तु यह में आपको भी अपने शभाव में और अधिक शकारत मक्ता लाने के उसकता होगी तो दोस्तों इन पर भी आप ध्यान दें यह आपके लिए बच्चों की तरब से कोई संतो जनक इस्तिती रहने श्यापको सुकुन की भी प्राप्ति होंगी इसको प्रांद विए आपके व्यक्तिकत जीवन में कुछ प्रिशानियां भी उत्पन कर सकता है तो दोस्तों इसलिए इन से आपको शाधन रहने की यह ज़र्वरत होगी औ परशंगों में यह नई दिख्यां भी आने वाली है प्रतु विवातर शमंदों से दूर रहें अनिता आपकी ही मान हनी हो शकती है इसको प्रांद दोस्तों इसमें आपकी स्वास देनी सेहत को लिकर बात करें तो दोस्तों सर्थागान की वज़़ए यह स्रुमाइकल या प्रकंदों में बदन में आपका दर्द हो सकता है इसकी स्वास की बन रहें है पर उतिच आराम लेना आपके लिए यह स्वास सब्सक्राइब अपना बचाव करें यह आपके लिए पहतर रहने वाले है इसको ब्राद दोस्तों येश में आपके स्वास्त लिए समय होगे, आपको बता दें कि स्वास्त अंत में ठीक होगा पसरतें दोस्तों मांसिक तरावश्य बचने के लिए आपको कुछ में मेडिटेशन या फिर ध्यान में समय को वैदित करना चाहिए ये आपके स्वास्त लिए समय बहतर रहने वाले हैं वो अपना विशेश तोर पर अपना ध्यान रखे जरासी लोप रुआई आपके स्वास्त को इसमय खराब कर सकता है और दोस्तों ये शमें आपका भागेशाली रंगरेगा पिला और भागेशाली अंकरेगा तीन